Subscribe कीजिए Scholar Elite चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए लेटेस्ट educational वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि MPPSC, जो कि नाम से ही कितना बड़ा पीएससी, बड़ी-बड़ी पोस्टें मिलती हैं, आदमी डिप्टी कलेक्टर बनता है, डीएसपी बनता है, नगर निगम अधिकारी बनता है, बहुत बड़ी-बड़ी पोस्टें मिलती हैं। लेकिन अभी जो फाइनल answer key आई है बारह तारीख को, उसमें पांच प्रश्नों को हटाया गया है। कितने? पांच प्रश्नों को। अब क्या वो पांच प्रश्न जरूरी थे हटाना? मान लीजिए जरूरी भी थे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिस समय वो पेपर सेट होता है उस समय हमारा जो आयोग है वो कहाँ जाता है? पेपर बनने से लेकर पेपर सिलेक्ट होने तक कई बेंचों से वो होकर गुजरता है, मिनिमम तीन जगह से गुजरता ही है वो। बड़े-बड़े अधिकारी लोग उसको चेक करते हैं। तो उस समय वो क्या देखते हैं question को, कि बस सिग्नेचर किया हटा दिया, question कुछ भी हो। हमारे स्टूडेंट्स जो पढ़ाई कर रहे हैं, दिन रात लगे हैं कि हम पीएससी निकालेंगे, बड़े-बड़े सपने हैं कि हम डिप्टी कलेक्टर बनेंगे, डीएसपी बनेंगे, उनके भविष्य के साथ खिलवाड़, यही सब चीज़ें चल रही हैं क्या? मैंने देखो इतने दिनों से इसलिए कुछ नहीं बोला, मैं नहीं बोलना चाहता था आयोग के खिलाफ, लेकिन पहले जब शुरुआत में एग्ज़ाम हुआ मैंने भी पेपर दिया है। अब देखा मैंने तो पंद्रह से सोलह प्रश्न, जैसा कि पेपर में भी आप लोगों को छपे होंगे, कई सारे क्वेश्चंस पे प्रॉब्लम हुई, answer key जो पहले आई थी इसके बहुत सारे प्रश्न के answer गलत लिए गए। भारत छोड़ो का नारा किसने दिया? जवाहरलाल नेहरू जी ने दिया था। बहुत अच्छी बात है, पता चल गया हम लोगों को, है ना। तो ऐसे मतलब क्या आयोग हम लोगों के साथ मजाक करना चाह रहा है क्या? कर क्या रहा है आयोग हमारे साथ? अगर सिर्फ mppsc की बात नहीं है, हर जगह की बात है, पूरा सिस्टम ही बेकार सा हो गया है। ऑफलाइन हो रहा है तो question गलत आ रहे हैं, ऑनलाइन हो रहा है तो सेंटर बिक जा रहे हैं। क्या चल क्या रहा है ये हमारे देश में? एक सही व्यवस्था ही नहीं बन पा रही है भारत देश में। जैसे कि एसएससी की अगर हम बात करें, अभी दिल्ली में इतना प्रोटेस्ट चल रहा है, चल रहा था, भूखे प्यासे बच्चे वहां बैठे हुए थे। तो क्या है ये, क्या तमाशा चल रहा है? पच्चीस लाख दो इनकम टैक्स ऑफिसर बनो, तीस लाख दो प्रिवेंटिव ऑफिसर बनो, हाँ कल को पीएससी में भी होगा, पचास लाख दो डिप्टी कलेक्टर बनो, चालीस लाख दो डीएसपी बनो, ये भी होगा आने वाले समय में। क्योंकि जब वहां हो सकता है, कल को मान लीजिए पीएससी ऑनलाइन हो जाता है, ठीक है, मान लीजिए पीएससी कल को ऑनलाइन होता है तो पीएससी के भी सेंटर बिकेंगे।
भाई इतने दो और हो जाएगा। हालांकि इसमें मेंस में रिटर्न लिखना पड़ता है, लेकिन उसकी भी सेटिंग हो जाएगी। जिस हिसाब से हमारा देश तरक्की कर रहा है इन सब मामलों में, तो डिजिटल इंडिया तो बहुत अच्छा चल रहा है। आपने ऑनलाइन किया और सेंटर बिकने लगे, पूरा का पूरा सेंटर ही बिक जाता है। सीएचएसएल का एग्जाम चल रहा है, उसमें भी सेंटर बिक गए। बच्चों को answer पहले ही पता है, जीके के पूरे answer लिख लो, तो बनी सी बात है। अब नेगेटिव मार्किंग है आपके एग्जाम में और डेढ़ सौ में से कट ऑफ जाता है एक सौ तीस, कैसे? या कोई बच्चा डेढ़ सौ में से एक सौ उनचास ले आता है, एक question उसका गलत है फिर भी। कैसा सिस्टम चल रहा है हमारा? व्यापम, मध्य प्रदेश में व्यापम की बात करें, अभी हाल ही में कुछ ही दिन पहले, दो तीन दिन पहले पटवारी के answer key आ गए थे, रिस्पॉन्स ही। फिर व्यापम ने बोला कि हमने ऐसा कोई वो आ, अपनी वेबसाइट पे नहीं डाला है, तो कहाँ से आ गया? बच्चों के रोल नंबर और पासवर्ड डालने पर उनको तो पूरा डेटा दिखाई दे रहा है, पूरे question दिखा रहे हैं कि ये question मैंने किया था और ये question नहीं किया था, पर आए मेरे, कहाँ से डेटा लीक हो गया? हाँ, व्यापम बोलता है हमारे पास कोई डेटा नहीं है। तो धांधली चल रही ना इसमें। अब जिसको डेटा मिला, जिसने मान लो कुछ एडिट करने का भी उसको मिल गया होगा, उसने अपने question बढ़ा लिए, अपने answer सही कर लिए। पटवारी में भी धांधली, MPPSC में भी धांधली, हर जगह धांधली। तो तैयारी ही छोड़ दें हम लोग, फिर पढ़ने की ज़रूरत क्या है और मुझे पढ़ाने की ज़रूरत क्या है? इसीलिए अभी तीन चार दिन से मैं वीडियो ही नहीं डाल पा रहा था, दिमाग ही मेरा ठीक ही नहीं था। इन्हीं सब चीज़ों पे मैं सोच रहा था कि क्या मतलब पढ़ा के, है ना। सीधे सीधी बात है भैया, अपना अगर किसी के पास घर है तो घर गिरवी रखो, पच्चीस तीस लाख रुपए जुटाओ, पैसा दो और नौकरी लो। पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब पढ़ने से नौकरी नहीं मिलेगी आपको, नौकरी मिलेगी पैसा देने से। और जहां आप पढ़ रहे हो, मेहनत कर रहे हो, तो वहां पे शुरू में पंद्रह बीस question गलत होंगे, उसके बाद पांच छह question ऐसे ही फ्री में हटा देंगे। और इसमें भी मैं अभी आपको बताऊंगा, ऐसा question हटाया गया, ऐसे दो question है इन पांच क्वेश्चनों में से, ऐसे दो question हैं जो सही थे, सही है वो, किसी भी तरीके से आप उसको गलत सिद्ध नहीं कर सकते। अगर आयोग उसको गलत कर दे तो मैं बोलता हूं वो question गलत नहीं है, वो question गलत नहीं है, वो सही है, फिर भी उसको हटा दिया। क्या चल क्या रहा है ये? देखिए, बहुत मतलब घिनौनी हरकत, जिसको बोलते हैं ना घिनौनी हरकत, वो MPPSC के द्वारा की जा रही है यहाँ पर, है ना। पांच question हटा दिए गए, उसमें से चलिए दो तीन, दो question चलो ठीक है डाउटफुल, लेकिन दो question ऐसे हैं, और अभी मैं बता रहा हूं एक question तो ऐसा जो उन्होंने हटाया भी नहीं है और गलत भी है वो। दो सेट के, सेट सी और सेट डी शायद, दोनों में answer अलग अलग हैं। मैं आपको बताता हूं क्या है वो आगे, अभी question को हम जब डिस्कस करेंगे तो वहां पे हम करेंगे चर्चा। तो इसलिए मुझे ये वीडियो बनाना पड़ रहा है, नहीं तो मैं इसके पक्ष में नहीं था बनाना, लेकिन मैंने सोचा नहीं, इस पे आवाज हमको उठाना पड़ेगा, आवाज हमको उठाना पड़ेगा। जैसे कि एसएससी वाले प्रोटेस्ट कर रहे हैं, अब हमको भी अपने व्यापम और हमारा जो मध्य प्रदेश आयोग है, लोक सेवा आयोग, इनके प्रति हमको भी आवाज उठाना पड़ेगा। ऐसे नहीं हो पाएगा, ऐसे में सिलेक्शन नहीं होगा। इतनी मेहनत करके जाओ, question हट जाते हैं, question गलत आते हैं, ये होता है वो होता है, है? सिर्फ पीएससी की बात नहीं है ना, हर एग्जाम की बात हो, चाहे वो पटवारी की हो, चाहे एमपी पुलिस कांस्टेबल की क्यों ना बात हो। हैं? एक बच्चा पचहत्तर लाख के सिलेक्शन नहीं ले पा रहा और दूसरा लड़का जो है बासठ नंबर पे सिलेक्शन ले जा रहा है। क्या चल रहा है ये? कैसा नॉर्मलाइजेशन आप कर रहे हो? क्या इतना टफ पेपर आ गया क्या कि पचहत्तर वाले के नंबर पचास हो गए? ऐसा कैसा नॉर्मलाइजेशन कर रहे हो आप? हैं? अगर नॉर्मलाइजेशन कर रहे हो तो हमको बताओ किस हिसाब से कर रहे हो आप? हैं? एक ही शिफ्ट में दो बच्चे हैं, एक के 125 नंबर, मतलब हेड कांस्टेबल जो एएसआई कंप्यूटर वाला था उसमें 125 नंबर आते हैं, एक के 124 नंबर आते हैं, हैं? और वहां पर जो है एक सिलेक्ट हो जाता है, एक सिलेक्ट नहीं होता है। और कट ऑफ की बात आती है तो कट ऑफ 120 रहता है, तो कैसे हो रहा है उसका? क्या चल रहा है ये? कांस्टेबल में एक के बहत्तर आते हैं, एक के 69 आते हैं, 69 वाला हो जाता है, 72 वाला नहीं हो रहा है सिलेक्शन। चल क्या रहा है यहाँ पर ये? तो ये जो है ना, ये हमको गुस्सा क्या है, यहाँ मैं वीडियो पे बताने से कोई मतलब नहीं है, मैं ज़्यादा चिल्लाऊंगा, अब शब्द कहूँगा तो उससे मेरी ही बदनामी होगी कि यार कैसा बोल रहे हैं ये, है ना। लेकिन आज नहीं कल ये गुस्सा तो निकलेगा बाहर, अभी नहीं निकल रहा है, आने वाले समय में निकलेगा। जैसे कि एसएससी वाले भड़के गए दिल्ली, हमको भी जाना पड़ेगा, भोपाल, इंदौर, हर जगह जाना पड़ेगा, व्यापम जाना पड़ेगा, घेराव करना पड़ेगा। देखिए जैसे कि अभी देखिए सबसे अच्छा तरीका आंदोलन है ना, गांधी जी का मार्ग, क्योंकि अगर हम भगत सिंह का आज के ज़माने में अगर हम अभी अपनाते हैं तो अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि पुलिस प्रशासन भी है हमारे भारत देश में, कार्रवाई होगी विपरीत प्रक्रिया, जैसे कि न्यूटन जी ने बोला था। तो जैसे अभी महाराष्ट्र में किसानों ने किया, उनकी बातें मानी गई, तो ऐसा ही अब हमको भी आंदोलन करने पड़ेंगे, अपने अधिकार को लेने के लिए हमको आंदोलन करना पड़ेगा। यहाँ पे सिर्फ एमपी की बात नहीं है, MPPSC की बात नहीं है, व्यापम की बात नहीं है, कांस्टेबल की बात नहीं है, एसएससी की बात नहीं है, पूरे सिस्टम की बात है। पूरे भारत देश में गवर्नमेंट जॉब लेने की बात चल रही है। कोई भी एग्जाम होता है बिना scam के कोई एग्जाम ही नहीं हो रहा है यार। अभी रेलवे का एग्जाम है, अभी रेलवे के एग्जाम में भी कुछ ना कुछ सामने बाहर आएगा कि ये हो गया वो हो गया। कैसे चलेगा, कैसे जॉब मिलेगी लोगों को? किसी को जॉब लग गई है तो चार साल से उनका ज्वाइनिंग नहीं आया, किसी की ज्वाइनिंग आ गई है तो उनको कुछ प्रॉब्लम है, मतलब हर जगह प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। तो ये मैं मतलब एमपी, सबसे पहले तो MPPSC से मैं बिल्कुल संतुष्ट नहीं हूँ। इतने बड़े लेवल, देखिए छोटे एग्जामों में थोड़ा चलता है कि मान लीजिए कांस्टेबल का एग्जाम, उसमें पांच question गलत हो गए तो चलो ठीक है यार, कांस्टेबल का एग्जाम था, हो गई गलती, नहीं चाहिए। लेकिन इतने बड़े एग्जाम, अधिकारी लोग बनेंगे आने वाले समय में, वो हमारे स्टेट को रूल करेंगे, डिप्टी कलेक्टर बनेगा, वो एक जिले का पूरा मालिक होगा, हैं?
तो ऐसे एग्जाम में इतनी बड़ी बड़ी गलतियां होंगी तो क्या क्या लेवल रह गया फिर MPPSC का? हाँ, उससे बढ़िया ऐसा ही कांस्टेबल निकाले आदमी, फिर क्या मतलब रह गया? जब आयोग को ही नहीं पता है कि हमारे answer गलत है कि सही, वहां पे कैसे आप स्पेशलिस्ट को बैठा के रखे हो, क्या कर रहे हो? तो बच्चों देखिए, मेरा बस ज्यादा गुस्सा होने का यहाँ पे मोटिव नहीं है। कमेंट करके बताइए कि क्या आप संतुष्ट हैं इस answer key से, या जो question हटाए गए हैं उनसे आप संतुष्ट हैं क्या? कमेंट करके बताइए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए। चलिए हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर अब question. तो question जो डिस्कस करना है तो देखते हैं। देखिए पहला question जो हटाया गया है, अब देखिए ये question, इसी question की बात करते हैं, सेट बी का question है, ठीक है, सेट बी। इस question में जो बारहवें नंबर का question है, क्या दिया हुआ है कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति नियम उन्नीस सौ पंचानवे की निम्नलिखित में से किस धारा के अंतर्गत वार्षिक रिपोर्ट के लिए सामग्री का उपबंध किया गया है। अब ये question जो है क्या कर दिया आयोग ने, इसको हटा दिया। भाई क्यों हटा दिया, गलती क्या है इस question की? question एकदम सही है, ऑप्शन भी एकदम सही है, चारों ऑप्शन ठीक है, क्या गलती है? इसका सही answer भी मैं बताता हूं। answer है इसका अठारह, मैंने पढ़ाया है, answer है अठारह। आपको प्रूफ चाहिए गूगल पे टाइप कीजिए अनुसूचित जाति और जनजाति नियम या रूल बुक उन्नीस सौ पंचानवे, पीडीएफ फॉर्म में मिलेगी आपको, उसको पढ़िए आप और उसमें देखिए आपको सबसे लास्ट में अगर ना मिले ये अठारहवें नंबर की धारा अठारह पढ़िएगा आपको, उसमें अगर ये ना मिले तो बताना क्यों हटा दिया ये बारहवां question, क्या गलती है इसमें? सही है। अब जिन बच्चों ने पढ़ा उनने तो अठारह लगाया, जैसे मैंने एग्जाम दिया था मैंने भी अठारह लगाया था, हटा दिया question ही आपने हटा दिया। मतलब जो बच्चा पढ़ के गया है यहां पर, जिसने पढ़ाई की है, तो उसका तो गलत हो गया question. question गलत क्या, question ही हट गया, उसका तो एक नंबर चलेगा ना, उसका तो सिलेक्शन रुक गया। मान लो कट ऑफ अगर सत्तर जाता है तो उसके तो सिक्सटी नाइन हो गया, उसका तो यहां पर सिलेक्शन रुक गया ना, उसका तो एक साल बर्बाद हो गया, एक साल से जो उसने मेहनत करी वो बर्बाद। तो इस question पे सबसे बड़ा सवाल है मेरा आयोग से कि आप इसका हमको प्रूफ दीजिए ना, आपने ये क्यों हटाया, आखिर इस question में क्या गलती थी कि आपने इसको हटा दिया बार बार। ठीक, तो इस question को यहां पर हटा दिया, डिलीटेड। दूसरा question, अब इस question में थोड़ा सा कंफ्यूजन था, मैं इसको मान सकता हूं कि ठीक है इसको आपने हटा दिया, कंफ्यूजन है इसमें, कहीं पे आपको मिल जाएगा कि भाई SO2 और CO2 होना चाहिए, कहीं पे कार्बन मोनोऑक्साइड भी मिलेगा, तो इसमें कंफ्यूजन है। ठीक, चलिए ये मान लीजिए हमने गलत है, चलो हटा दिया आपने, ठीक किया।
अब ये question, ये तो question ही कुछ समझ में ही नहीं आया क्या हुआ क्या नहीं हुआ, ये question ही अलग है, हटाना ही है। तो ऐसे question डालते ही क्यों हो आप एग्जाम में, है ना? ऐसे question डालना है क्या? टफ बनाना है तो टफ question डालो ना। मेरे से ले जाओ question, कितने question चाहिए आपको MPPSC के, मैं देता हूं question, ले जाइए मेरे से। अगर आपके पास question की कमी हो रही है, question बनाने वाले आपको नहीं मिल रहे हैं, तो मेरे से ले जाइए, संपर्क कीजिए मेरे से, मैं आपको देता हूं question. इसको भी हटा दिया। ये सेट बी के question, ये देखिए यहाँ पे मैंने सेट लिख दिया, ये पूरे सेट बी के question है, आपको हर सेट में question नंबर आपको अलग-अलग मिलेंगे, ठीक। अब एक ये question है, क्या, जीएसडीपी, सकल राज्य घरेलू उत्पाद, इसका भी उन्होंने कुछ सॉल्यूशन नहीं दिया, इसको भी यहां पर हटाया गया। चलो इसको भी हटाया। अब ये question क्यों हटाया भाई? चौरासी नंबर का, एक पहला वाला जो बारह नंबर का question सेट बी का था, और एक ये, इन दो question में मुझे बहुत ज्यादा मतलब इस पे सबसे ज्यादा गुस्सा है इन्हीं क्वेश्चनों पे, कि एक तो वो सही question था धारा वाला जिसका अठारह answer है, और दूसरा ये मध्य प्रदेश की सर्वोच्च शिखर धूपगढ़ की चोटी कहां पर स्थित है, ठीक। तो इसका अगर हम सही answer आपको मैं बताऊं तो सही answer है महादेव की पहाड़ी, पहाड़ी में सतपुड़ा श्रेणी, सतपुड़ा श्रेणी, ये सही answer है। तो महादेव की पहाड़ी, इसमें महादेव की कहीं पहाड़ी है क्या? महादेव श्रेणी है तो महादेव श्रेणी तो है ही नहीं कोई नाम की चीज, है ना। पहले उन्होंने जो answer दिया था उसमें ये वाला उन्होंने answer सही माना था, लेकिन सही answer इसका है सतपुड़ा श्रेणी। सही answer है, मैंने आपको पढ़ाया है मध्य प्रदेश के भौगोलिक, उसमें आप देखोगे सतपुड़ा ही मैंने बताया आपको, ये answer सही है इसका, लेकिन उन्होंने पहले ये answer लिया, लेकिन महादेव श्रेणी तो कुछ है ही नहीं ना, महादेव की पहाड़ी है। तो जब ये चीज अगर नहीं है तो answer ये, ये तो होना ही नहीं है, ए या बी। तो जब बी नाम की कोई चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती है तो answer क्या जाएगा? answer तो ए ही जाना चाहिए। तो क्यों इस question को आपने हटाया? मैं बस ये पूछना चाहता हूं कि एक धारा अठारह, धारा अठारह और एक ये वाला question आपने क्यों, क्या सोच के हटा दिया? जवाब दीजिए। मैं तो कहूं बच्चों आप जवाब मांगिए, आरटीआई लगाइए, आप मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग से आप जवाब मांगिए इन दोनों question के, प्रूफ दीजिए उनको, एविडेंस। मैंने बताया ना धारा अठारह, आप पीडीएफ डाउनलोड कीजिए, उसको मेल कीजिए, कहना इसमें पढ़िए आप कि ये पीडीएफ गलत है, ये रूल बुक गलत है, कि ये आप गलत है, कि हम गलत हैं, कि हमने जो पढ़ा वो गलत है। जवाब मांगिए आप पीएससी से, केस कीजिए, जबलपुर हाईकोर्ट में जाके याचिका दायर कीजिए। एक question का सवाल एक नंबर का सवाल है, एक नंबर से आप डीएसपी बन सकते हो और एक नंबर से आप बेरोजगार रह सकते हो।
ये चीजें होती हैं यहां पर। एक नंबर से एक साल आप बर्बाद हो सकता है, एक नंबर से आपका, एक नंबर से आपको एक साल फिर मेहनत करनी पड़ेगी। ये सब चीजें यहां पर हो सकती हैं, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब ये तो हो गए आपके जो पांच question यहां पर हटाए गए। अब एक question पे और चर्चा करते हैं हम यहां पर, सेट सी, ठीक है। सेट सी की यहां पर हम बात करते हैं, किसकी? सेट सी। अब सेट सी की यहां पर हम बात करें तो उसमें आई थिंक देखिएगा पंचानवे, पंचानवे नंबर का question आपको मिलेगा, ठीक है। अब उस question में क्या है कि जो हमारा राज्यपाल है, राज्यपाल वो अध्यादेश जो जारी करता है, ठीक, अध्यादेश जो जारी करता है वो किस आर्टिकल के तहत जारी करता है? मैंने कितने बार बताया है कि राष्ट्रपति और राज्यपाल एक सा ही है। देखो राष्ट्रपति का मैंने बताया वन टू थ्री, और यही आपको डिजिट जो मिलेंगे, ठीक है, यही डिजिट आपको जो मिलेंगे वो मिलेंगे राज्यपाल में। तो राज्यपाल का क्या था? दो सौ तेरह, राज्यपाल का था दो सौ तेरह यहां पर, ठीक है। राज्यपाल का यहां पर क्या मिल गया आपको? दो सौ तेरह। तो अब राज्यपाल का दो सौ तेरह मिला, तो उन्होंने answer क्या लिया? सेट सी में लिया है इसका answer दो सौ बारह। सेट सी, जो सेट सी के answer शीट में आप देखोगे तो दो सौ बारह मिलेगा आपको, और शायद सेट डी या सेट ए किसी एक में है, उसका answer दो सौ तेरह लिया है। तो क्या ये सही है? एक में आप ले रहे हो जिसका सेट सी है उसके तो answer गलत हो गया अगर उसने दो सौ तेरह लगाया होगा तो, जो कि कानूनी सही है। कानूनी क्या, जो आपके संविधान में दिया है उस हिसाब से दो सौ तेरह है और आपने दो सौ बारह answer मान लिया, तो ये कौन सी गलती हुई? और जिसने दो सौ बारह मान लो गलती जिसको नहीं पता उसने तुक्का लगाया हो तो उसका तो वो सही हो गया, वो सिलेक्शन ले जाएगा, और जो सही है वो गलत हो जाएगा। तो इन्हीं सब प्रश्नों के ऊपर चर्चा थी आज। पूछिए आप आयोग से कि क्या है ये सही है, अध्यादेश वाला question सही है क्या? एक जगह आप दो सौ बारह answer ले रहे हो, एक जगह दो सौ तेरह ले रहे हो, क्या चल रहा है ये एग्जाम में? अभी भी मतलब आपने दोबारा जब जांच की फिर भी आपको नहीं समझ में आया, आपने फिर भी गलत question दे दिया, गलत answer दे दिया। शुरू में दिया तो दिया, बाद में भी जो question हटाए कि हमने हाँ इतनी सूक्ष्म जांच की है, इसकी शुरुआत में पीडीएफ जो आया है देख रहे हो उसमें लिखा हुआ है सूक्ष्म जांच की है। यार क्या सूक्ष्म जांच की आपने? एक जगह दो सौ बारह answer दे रहे हो, एक जगह दो सौ तेरह दे रहे हो answer, क्या सूक्ष्म जांच की? और ऐसा सूक्ष्म जांच किया कि आर्टिकल अठारह धारा अठारह जो था वो सही answer था उन्नीस सौ पंचानवे का, तो उसको भी आपने हटा दिया। ये सूक्ष्म जांच थी क्या आपकी? सतपुड़ा श्रेणी सही answer उसको हटा दिया आपने, ये सूक्ष्म जांच है आपकी? क्या सूक्ष्म जा, जांच है ये आपकी?
तो यहाँ पर जो है ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग कमेंट करके बताइए, क्या ये आयोग की गलती है या नहीं है, मैंने कुछ गलत बोला क्या, आप कमेंट करके मुझे ज़्यादा से ज़्यादा बताइए। चलिए दोस्तों, तो यहाँ पर इस सेशन को ख़त्म करते हैं। जितना मैं बोलूँगा उतना कम है आयोग की इस हरकत के लिए, घिनौनी हरकत के लिए, बच्चों का भविष्य बर्बाद करने के लिए, फ्यूचर को स्पॉइल करने के लिए, क्योंकि एक question आदमी की ज़िंदगी बदल देता है और बर्बाद कर देता है। मान लीजिए जिसका ये लास्ट अटेम्प्ट होगा, एक question में उसकी ज़िंदगी बदल सकती है और एक question में उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो सकती है। ठीक है, मान लीजिए किसी की एज खत्म होने वाली थी कि वो ये लास्ट पीएससी देता, पूरी जी जान लगा के उसने तैयारी करी और एक question के लिए उसका सिलेक्शन रुक जाएगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, बहुत ही दुखद है ये। तो इसके खिलाफ आवाज़ हमको उठानी पड़ेगी। तो इसी बात पे Subscribe कर दीजिए चैनल को, वीडियोस को अगर अच्छे लग रहे हैं तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने सुझाव दीजिए। चलिए मिलते हैं अगले और कुछ वीडियो में। Thank you, जय हिंद, जय भारत।